Good morning to all of you students. Myself, Mrs. Pushplata Verma. I am your class teacher. Students, today I will teach you Hindi. Is everybody ready to start? I think we can start now.
Okay students, today मैं आपको ये हिंदी में राइट करवा रही हूँ। Listen carefully then follow me. बेटा प्रीवियस वीडियो में हम लोग औ की मात्रा के शब्द क से ज्ञ तक राइट करके आप सभी लोगों को मैंने बताया और आपने राइट किया था, है ना। टुडे मैं ये क्लास वर्क पे आपको करा रही हूँ। Listen carefully then follow me. First of all here आप डेट मेंशन करेंगे बेटा, ठीक है, ठीक है। और अक्षरों को जोड़कर शब्द बनाओ। बेटा ऑलरेडी आपने ये पढ़ चुका है, मैंने आ की मात्रा से आपको ये बताया है। अक्षरों को जोड़ के जब भी राइट करना होता है प्लस लगा के राइट करना होता है, तो हमें प्लस को हटा के ओनली जो अक्षर है यही इक्वल के बाद इधर राइट करना होता है, ठीक है। Listen carefully then follow me. पहले मैं राइट करके बता रही हूँ, इसी तरह आपको भी करना है। औ प्लस र प्लस त, ठीक है, औरत। इसको जब हमें इधर राइट करना है तो सेम वही अक्षर राइट करेंगे, ओनली प्लस को हटा देंगे। कैसे राइट करेंगे देखिए बेटा ध्यान से। औ र त, औरत, हो गया। नेक्स्ट पौ प्लस धा, पौधा। जब हमें राइट करना होगा तो पौ धा, ठीक है, नीट एंड क्लीन आपको राइट करना है। ओके, नेक्स्ट है खी प्लस लौ प्लस ना, खिलौना। ओके, और ख को आपको यहाँ टच करना है जिस तरह मैंने ये टच किया है, ठीक है। खी लौ ना, खिलौना। ओके बेटा, ये देख रहे हैं मैंने किस तरह राइट किया, नीट एंड क्लीन, और आपको भी इसी तरह राइट करना है। नेक्स्ट है कचौड़ी, ठीक है। पहले क च पे औ की मात्रा अड़, कचौड़ी। नेक्स्ट चौकीदार, चौकीदार, चौकीदार। देखा आप लोगों ने मैंने किस तरह राइट किया। बेटा ये आपको क्लास वर्क पे करना है, ठीक है। अक्षरों को जोड़ के सब बनाओ, नीट एंड क्लीन आपको इस तरह राइट करना है। और एच डब्ल्यू क्या रहेगा, और बेटा आपका एच डब्ल्यू क्या है, औ की मात्रा के शब्दों को लिखो। कुछ शब्द मैंने औ की मात्रा के इस साइड राइट किया हुआ है, आप देख रहे हैं। यही आपको देख के इस साइड राइटिंग में आपको राइट करना है, नीट एंड क्लीन। सेम यही अक्षर आपको इस साइड डैश के इस साइड राइट करना है। ओके, कौवा, पौधा, गौरी, लौकी, चौकी, औरत, नौकर, मौसम। ठीक है, मैं कुछ राइट करके दिखला दे रही हूँ, देन आपको भी इसी तरह नीट एंड क्लीन राइट करना है। ओके बेटा, क पे औ की मात्रा कौ आ, कौवा। नेक्स्ट है पौधा, प पे औ की मात्रा पौधा। नेक्स्ट है गौरी, ग पे औ की मात्रा री, र पे बड़ी की मात्रा गौरी। ठीक है, इसी तरह बेटा आपको ये पूरा यहाँ तक राइट करना है, नीट एंड क्लीन। ये आपका एच डब्ल्यू है। ठीक है, क्लास वर्क क्या था आपका? क्लास वर्क था ये अक्षरों को जोड़ के शब्द बनाना। ठीक है, और एच डब्ल्यू क्या है बेटा आपका? औ की मात्रा के शब्दों को लिखना है। ठीक है, आपको नीट एंड क्लीन दोनों वर्क को कंप्लीट करना है। Okay, that's all for today. Have a nice day. Bye.